हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आप सभी को न्यू Recruitment के बारे में बताऊंगा कि आप कैसे घर बैठे इसको अप्लाई कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अगर आप टेंथ पास हैं या फिर 12th पास हैं तो तब भी आप इसको अप्लाई कर सकते हो। इस वीडियो में मैं आपको पूरा बताऊंगा कि आप अपने मोबाइल से कैसे अप्लाई कर सकते हो, क्या क्या आपको फिल करना होगा और कौन कौन से आपको डॉक्यूमेंट चाहिए, सब कुछ बताऊँगा। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, कमेंट में आप मुझे अपने डाउट के बारे में बता दीजिएगा कि क्या आपको डाउट है। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साइड पर आपको घंटी का आइकन दिखेगा, उसको भी दबा लीजिएगा। जब भी मैं आपके लिए नई वीडियो लेके आऊँगा वो आप सबसे पहले देख पाएंगे। तो दोस्तों आप जहाँ पे इस पीडीएफ में देख सकते हो, जहाँ पे नई वैकेंसी निकाली गई है। अगर आप टेंथ पास हैं तो आप अप्लाई कर सकते हो, अगर आप 12th पास हैं तो तब भी आप अप्लाई कर सकते हो। 12th पास के लिए थर्टी सेवन पोस्ट हैं और टेंथ पास के लिए जहाँ पर फोर्टी पोस्ट हैं। जी हाँ दोस्तों, आप अप्लाई कर सकते हो अगर आप टेंथ 12th पास हैं। उसके बाद दोस्तों अगर आपके पास बीपीई की डिग्री है या फिर एएनएम की डिग्री है तो तब भी आप अप्लाई कर सकते हो। लास्ट डेट है इसकी जहाँ पर पच्चीस अप्रैल रखी गई है, पच्चीस अप्रैल तक आप इसको अप्लाई कर सकते हो पहले पहले। और उसके बाद दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप इसको अप्लाई करना चाहते हो तो इसकी जो ऑफिशियली वेबसाइट है वो मैं आपको बता देता हूं कि कैसे क्या करना होगा आपको। तो दोस्तों मैं इनकी ऑफिशियली वेबसाइट पर आ चुका हूं। आप यहाँ पे ऑफिशियली वेबसाइट देख सकते हो, R P D A dot O R G dot in इनकी ऑफिशियली वेबसाइट है। उसके बाद दोस्तों अगर आप इसको अप्लाई करना चाहते हो तो आपको जहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको सिंपली इस पर क्लिक कर लेना। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने इनका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आ जाएगा। फिर आप सिंपली इसको फिल कर कर जहाँ पर बहुत ही आसानी से इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। तो आप, आप जहाँ पर देख सकते हो साइट अभी अंडर मेंटेनेंस चल रही है, क्योंकि जैसे इसकी रजिस्ट्रेशन ओपन हुई थी उसके बाद ये साइट बिजी हो गई थी, जिसके कारण इनकी जो साइट है वो थोड़ी सी क्रैक हो गई थी, इसलिए यहाँ पे बता रहे हैं कि अंडर मेंटेनेंस चल रही है। तो जल्दी ही इसका सोल्यूशन हो जाएगा, तो आप इसको कल अप्लाई कर सकते हो। कल से इनके जो एप्लीकेशन फॉर्म है अप्लाई करना वो स्टार्ट हो जाएंगे। उसके बाद दोस्तों जहाँ पे वो बोलते हैं कि आपको ये सब कुछ फिल करना होगा। सिंपली मैं आपको बता दूँ, सबसे पहले आपको जहाँ पे फिल करना होगा एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ एप्लीकेशन नोटिफिकेशन। मैं आप सभी को बता देता हूँ कि आपको ये नंबर कहाँ से मिलेंगे। तो दोस्तों आप जहाँ पे देख लो, आपको पीडीएफ में जहाँ पर एडवर्टाइज नंबर मिल जाएगा, ये है नोटिफिकेशन नंबर, और जहाँ पे डेट ऑफ नोटिफिकेशन ये रखी गई है तीन चार दो हज़ार इक्कीस, ये नोटिफिकेशन डेट है। तो आपको इन दोनों को वहाँ पे फिल कर देना है एप्लीकेशन फॉर्म में पहले ही नंबर। दोस्तों जैसे आप जहाँ पे फिल कर लोगे उसके बाद दोस्तों आपको जहाँ पे पूछा जाता है कि आप किसके लिए अप्लाई करना चाहते हो, जिस भी कैटेगरी में आप अप्लाई करना चाहते हो आप उसकी पोस्ट का जहाँ पे नाम लिख दीजिएगा। उसके बाद अपना नाम जहाँ पे लिख लीजिएगा, अपने पिता का नाम, आपको जहाँ पे डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है। जैसे ये सब कुछ कर लोगे उसके बाद आ जाता है आपके पास जेंडर, आपको जहाँ पे फिल करना है, मैरिटल स्टेटस आपको फिल करना है कि मैरिड हो या फिर अनमैरिड हो, ये सब फिल कर लीजिएगा। उसके बाद नेशनलिटी आप फिल कर लीजिए, हिंदू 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 मुस्लिम जो भी है आप जहाँ पे लिख लीजिएगा। कैटेगरी फिल कर दीजिएगा, आप कौन सी कैटेगरी में बिलोंग करते हो। उसके बाद अगर आप टेंथ पास हैं तो आप अपनी जहाँ पे टेंथ पास की मार्कशीट का जो भी मतलब डाटा होता है वो आपको जहाँ पे फिल कर दीजिएगा कि कौन से बोर्ड से आप पास हुए हो, कौन से ईयर में आपने पास की थी, उसके बाद आप अपनी स्टेट ड्यूटी जो भी है फिल कर दीजिएगा। अगर आप टेंथ भी, अगर आपने 12th भी पास कर रखी है तो उसका भी आप डाटा जहाँ पे फिल कर सकते हो। अगर आप 12th पास नहीं है तो आप इनको खाली छोड़ दीजिएगा। उसके बाद जैसे आप नीचे आओगे, नीचे आने के बाद दोस्तों आपको जहाँ पे अपना एड्रेस फिल करना होगा। एड्रेस के बाद अपनी स्टेट फिल कर दीजिए, सिटी कौन से सिटी में रहते हो, अपना मोबाइल नंबर जो आपका चल रहा है एक्टिव नंबर होना चाहिए, परमानेंट एड्रेस फिल कर दीजिएगा जहाँ पे आप रहते हो। उसके बाद आपको नीचे अपनी ईमेल आईडी फिल करनी है, जिससे आपका ईमेल आईडी पर जो भी नोटिफिकेशन होगी वो आपको जहाँ पे मिल जाएगी। उसके बाद आपको जहाँ पे अपना सिग्नेचर को अपलोड करना होगा और उसके बाद आपको अपना जहाँ पे पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो को भी अपलोड करना होगा। जैसे ही ये सब कुछ कर लोगे और उसके बाद आपको नीचे आना, नीचे आने के बाद दोस्तों आप जहाँ पे इनकी डिक्लेरेशन पढ़ सकते हो, जहाँ पे आपको पता चल जाएगा क्या क्या लिखा हुआ है। उसके बाद दोस्तों आपको जहाँ पे टिक करना, टिक करने के बाद आपको जो पेमेंट का ऑप्शन मिलेगा तीन सौ रुपये आपको पे करना होगा। अगर आप किसी भी कास्ट से हैं, जनरल, एस सी, एस टी, सभी को तीन सौ रुपये की जो पेमेंट है वो आपको करनी होगी। उसके बाद दोस्तों पेमेंट करने के बाद आपको जहाँ पे टिक करनी है, टिक करने के बाद आपको जहाँ पे सबमिट का ऑप्शन होगा, सिंपल सबमिट पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद आपके सामने पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा। पेमेंट करने के बाद आपका जो फॉर्म है वो ऑनलाइन अप्लाई हो जाएगा और आपका जो भी मतलब पीडीएफ वगैरह होता है वो आपके ईमेल पे सेंड हो जाएगा। आपके जो भी आपने जहाँ पे ईमेल भरी होगी वहाँ पे आपको डाटा भेज दिया जाएगा। और जो भी नए अपडेट होंगे, जैसे कि आपको इनका एग्ज़ाम कब होगा वो आपके ईमेल के ज़रिए आपको पता चलता रहेगा, क्या क्या अपडेट होने वाला सब कुछ आपको पता चल जाएगा। तो बस इस तरह आप घर बैठे अपने मोबाइल से अप्लाई कर सकते हो इस फॉर्म को। Official Website आप जहाँ पे देख लीजिए R P D A dot O R G dot in इनकी Official Website है। इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, वहाँ से भी आप जा सकते हो उनकी Official Website पर। तो बस यही था आज की इस वीडियो में। वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा।